हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sunrisers Hyderabad versus Punjab Kings के बीच IPL का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग के लिए। और ये भी जानेंगे दोस्तों जब दोनों टीम्स आमने सामने खेलती है तो कौन से प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, जिसके आधार पर कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट करने में आसानी हो। तो बात कर लेते हैं पहले एनालिसिस के ऊपर। तो दोस्तों ये मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा और अभी तक दोस्तों इस ग्राउंड पर उन्नीस मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें जो टीम पहले बैटिंग की है आठ बार जीती है और जो टीम चेस की है दोस्तों ग्यारह मुकाबला जीती है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर दो सौ बाईस रन का जो कि राजस्थान ने बनाया हुआ है। एवरेज स्कोर दोस्तों यहाँ पर आपको एक सौ साठ पैंसठ के आसपास देखने को मिलेगा और लोएस्ट स्कोर दोस्तों यहाँ पर सत्तानवे रन का जो कि दोस्तों चेन्नई ऑल आउट हो गया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर पांच बार लो स्कोरिंग मैच अभी तक जा चुका है, नहीं तो देखा जाए तो बाकी सभी मुकाबले में डेढ़ सौ के ऊपर ये स्कोर गया है और एक सौ नब्बे प्लस भी यहाँ पर देख सकते हैं पांच बार स्कोर जा चुका है। तो दोस्तों अगर बैट्समैन अच्छे फॉर्म में रहेंगे तो इस मुकाबले में आपको अच्छा खासा स्कोर भी देखने को मिलेगा। पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो यहाँ पर फास्ट बॉलर को बहुत ही ज़्यादा मदद मिलती है, अभी तक एक सौ बाईस विकेट ले चुके हैं। और स्पिन बॉलर की बात करें तो मात्र दोस्तों छियालीस विकेट मिला है। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों स्पिनर्स को बहुत ही कम मदद मिलती है, अभी तक मात्र चौबीस विकेट लेने पाए हैं। और सेकंड इनिंग की बात करें तो स्पिन के साथ साथ फास्ट बॉलर को भी मदद मिलती है, तो जो भी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग कराएगी उनके दोस्तों आपको थोड़ा बहुत स्पिनर्स पर भी फोकस कर लेना है। अब उसके बाद बात करते हैं रिसेंट मुकाबले के रिकॉर्ड्स के ऊपर इस ग्राउंड पर। तो पिछला मुकाबला दोस्तों गुजरात एक सौ अड़सठ रन का टारगेट दी थी, वो टारगेट मुंबई बहुत ही आसानी से चेस कर लिया था। और उसके पहले भी दोस्तों देख सकते हैं कि फास्ट बॉलर को बहुत ही ज़्यादा मदद मिल रही है इस ग्राउंड पर। और मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं दोस्तों, ये पिच रिपोर्ट केवल एक मैच पुरानी है, क्योंकि जो मुंबई और दिल्ली का मुकाबला हो रहा है मैं उसी टाइम ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप लोग मैच देखने के बाद आ रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने पिच रिपोर्ट अपडेट कर दिया होगा, जल्द से जल्द जाकर देख लीजिए। बात करते हैं दोस्तों दोनों टीम्स के विन रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो तेरह तेरह मुकाबला दोनों टीम्स मतलब खेली है और दोनों टीम्स दोस्तों बिल्कुल एक जैसे फॉर्म में अच्छे अच्छे मुकाबला जीती है और कांटे के टक्कर तो आपको देखने को मिलेगी ही। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि दोस्तों दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में उन्नीस बार आमने सामने मुकाबला हुआ, जिसमें से दोस्तों हैदराबाद हमेशा दोस्तों वन साइडेड विनिंग करता रहा है, तेरह बार जीता है दोस्तों। और पंजाब की बात करें मात्र छः बार। और इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर यह भी है दोस्तों दोनों टीम्स के बीच एक मुकाबला इस सीजन खेला जा चुका है और उस मुकाबले में दोस्तों हैदराबाद का पकड़ा भारी था, बहुत ही आसानी से टारगेट को चेस कर लिया था, सात विकेट से जीता था। इसका मतलब यह है कि दोस्तों हमेशा से हैदराबाद का ही पकड़ा भारी रहा है पंजाब के ऊपर और इस मुकाबले में दोस्तों हैदराबाद के जीतने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। अब उसके बाद बात कर लेते हैं जो एक मुकाबला इस सीजन दोनों टीम्स के बीच खेला गया उस मुकाबले में कौन से प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस किए थे और इसे देखकर आपको अंदाजा लगेगा कि कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में लेना चाहिए। तो सबसे पहले बात करें बैटिंग सेक्शन में, तो एक तरह से देखा जाए तो पंजाब की टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप हो गई थी। लिविंगस्टोन ने आकर पारी संभाली थी, साठ रन बनाया था और लास्ट में दोस्तों आकर शाहरुख खान ने छब्बीस रन बनाए थे।
और दोस्तों वहीं हैदराबाद की तरफ से बात करें तो इनके टॉप ऑर्डर में केवल केन लिविंगस्टन तीन रन बनाए थे, नहीं तो देखा जाए तो सभी बैट्समैन अच्छे फॉर्म में थे। मार्करम इकतालीस रन not out और निकोलस पूरन पैंतीस रन not out. और वहीं बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो बहुत ही खराब परफॉर्मेंस था दोस्तों पंजाब के बॉलर्स का, केवल दो बॉलर्स ने विकेट लिया था, राहुल चहर और रबाडा ने। और वहीं हैदराबाद की तरफ से बात करें तो देख सकते हैं बॉलर्स ने भी बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया था, खास करके उमरान मलिक और भुवनेश्वर कुमार ने। तो इस मुकाबले के लिए भी उमरान मलिक इंपॉर्टेंट रहेंगे और आपको हैदराबाद के टॉप ऑर्डर पर प्लेयर पर ज़्यादा फोकस करना है। और आप लोग दोस्तों पंजाब के लोअर ऑर्डर के जो प्लेयर्स हैं जैसे लोग तो लिविंगस्टोन हो गए और दोस्तों मयंक अग्रवाल हो गए, उनको दोस्तों आपको इस टीम में थोड़ा बहुत ज़्यादा आपको फोकस कर लेना है। अब उसके बाद बात कर लेते हैं क्या रहेगी दोस्तों पंजाब किंग्स की इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों ओपनिंग करते हुए आपको शिखर धवन, जॉनी बेयरस्टो दिखेंगे, फिर तीसरे नंबर पर राजापक्सा, फिर चौथे नंबर पर लिविंगस्टोन, फिर मयंक अग्रवाल, जय शर्मा, ऋषि धवन, हरप्रीत बरार, राहुल चहर, रबाडा और अर्शदीप सिंह। तो यहाँ पर प्लेइंग इलेवन में बदलाव हो सकते हैं, कोई भी न्यूज़ आएगी तो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, क्योंकि दोस्तों ये इनका आखिरी मुकाबला इस सीजन का, तो नए प्लेयर को मौका मिल सकता है। स्टार्टिंग में आपको अर्शदीप सिंह और हरप्रीत बरार बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे और आखिरी ओवर में रबाडा और अर्शदीप सिंह। अब उसके बाद बात कर लेते हैं इनके सारे प्लेयर्स के ऊपर रिकॉर्ड के ऊपर। तो उससे पहले मैं आप सबको ये बोल दूं कि जो लोग भी अभी तक my eleven circle app download नहीं किए हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर खेलने का फायदा ये है कि दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत ही लो कंपटीशन देखने को मिलेगी स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग में। और जैसा कि आपको पता है जहाँ पर भी लो कंपटीशन रहता है वहाँ पर जीतना बहुत ही ज़्यादा आसान है। यहाँ पर आप लोग फर्स्ट रैंक लाकर ग्रैंड लीग में एक करोड़ रुपये तक जीत सकते हैं और आप लोग हमारे लिंक से साइनअप करेंगे तो शानदार पंद्रह सौ रुपये का welcome bonus भी देखने को मिलेगा। यही नहीं दोस्तों, यहाँ पर आप लोग अपना पहला गेम भी बिल्कुल फ्री में खेल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुने, जाइए जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए और अपना पहला गेम बिल्कुल फ्री में खेलिए और साथ ही में चैंपियंस को हराकर आप लोग पांच गुना भी जीत सकते हैं। तो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्द से जाकर डाउनलोड कर लीजिए। और इस गेम में वित्तीय जोखिम शामिल है और इसकी लत लग सकती है, तो कृपया अपने जिम्मेदारी और अपने जोखिम पर खेलें। तो दोस्तों उसके बाद हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं सारे पंजाब के प्लेयर्स रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो सबसे पहले बैटिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों जॉनी बेयरस्टो और शिखर धवन की ओपनर्स की बात करें तो अच्छे फॉर्म में हैं और पिछले मुकाबले में अट्ठाईस रन और उन्नीस रन बनाए थे। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि दोस्तों शिखर धवन का हेड टू हेड का रिकॉर्ड अच्छा है दोस्तों, हैदराबाद के खिलाफ पैंतीस के एवरेज है, तो इस मुकाबले के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। जॉनी बेयरस्टो को आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन मतलब नहीं बना सकते हैं क्योंकि इनका अच्छा रिकॉर्ड तो नहीं है, पिछली बार एक ही एक ही मुकाबला खेले, अभी तक बारह रन बनाए हैं। राजापक्सा की बात करें तो बहुत ही बुरे फॉर्म में है, पिछला दोनों मुकाबला इनका खराब गया है, तो इनको आप चाहें तो स्मॉल लीग में ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और लो ऑर्डर के बैट्समैन की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दोस्तों जो लो ऑर्डर का बैट्समैन है उन पर आपको ज़्यादा फोकस करना है इस मुकाबले में, क्योंकि दोस्तों इनका परफॉर्मेंस हमेशा से अच्छा रहा है। लिविंगस्टोन की बात करें छत्तीस के एवरेज है और पिछले मुकाबले में भले ही तीन रन बनाए हो लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगे। पिछला बार जब खेले थे साठ रन बनाए थे दोस्तों हैदराबाद के खिलाफ। मयंक अग्रवाल पिछला मुकाबला नहीं खेले थे दोस्तों हैदराबाद के खिलाफ और पिछले मुकाबले में दोस्तों देख सकते हैं जीरो रन ही बनाने पाए हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। स्मॉल लीग में आप लोग इनको ड्रॉप कर सकते हैं। जय शर्मा की बात करें ये भी आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेकिन मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि जय शर्मा हमेशा से अच्छा पॉइंट्स दे रहे हैं, लेकिन इनको बहुत ही कम लोग ले रहे हैं। तो पिछले मुकाबले में भी चौवालीस रन बनाए थे, तो ये ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आप लोग के लिए।
बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों बात करें तो इधर से आपको सबसे मेन आपको दो बॉलर दिख रहे होंगे, रबाडा और राहुल चहर। दोनों का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है। ये तो दोस्तों आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेहतरीन रहेंगे। खास करके रबाडा पंद्रह विकेट ले चुके हैं मात्र नौ मुकाबले में। ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों पिछले मुकाबले में चार आप लोग के लिए बॉलर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मुकाबले के लिए ग्रैंड लीग के लिए। सबसे अर्शदीप सिंह और दोस्तों ऋषि धवन, दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा है ओवरऑल, लेकिन पिछले कुछ मुकाबले में अच्छा ही परफॉर्मेंस है, लेकिन बहुत ही कम लोग ले रहे हैं, लेकिन इनको ग्रैंड लीग में आपको लेकर चलना है। हरप्रीत बरा पिछले मुकाबले में खेले थे, एक विकेट नहीं मिला था, तो ये खेलते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। और लिविंगस्टोन का दोस्तों लेकर ही चलना है, भले पिछले मुकाबले में बॉलिंग से मतलब बैटिंग से कुछ ना किया हो, लेकिन बॉलिंग से तीन विकेट लिए थे। और जो जो प्लेयर्स अभी नहीं खेल रहे हैं उनका मैंने रिकॉर्ड लिख रखा है, अगर खेलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा। अब उसके बाद बात करते हैं क्या रहेगी हैदराबाद की इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। इधर से आपको प्रियम गर्ग और अभिषेक शर्मा खेलते हुए दिखेंगे और इधर से आपको बहुत ही कम चांस है कि बदलाव होगा, क्योंकि पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है और पिछले मुकाबले में प्रियम गर्ग अच्छा भी खेले थे। फिर Kane Williamson, Rahul Tripathi, Markram, Nicholas Pooran, Washington Sundar, फिर फारूकी, उमरान मलिक, भुवनेश्वर कुमार और नटराजन। तो इधर से आपको स्टार्टिंग में भुवनेश्वर कुमार और फारूकी और बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और आखिरी ओवर में नटराजन और उमरान मलिक। अब उसके बाद बात कर लेते हैं इनके सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो इधर से आपको ओपनिंग करते हुए दिखे अभिषेक शर्मा और प्रियम गर्ग। पिछले मुकाबले में दोस्तों अभिषेक शर्मा मात्र नौ रन बनाने पाए थे, लेकिन ऐसी नहीं है कि इनका अच्छा फॉर्म नहीं है, स्टार्टिंग से अच्छे फॉर्म में है और बहुत ही मतलब अभी सबसे कह सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन अभी ओपनर निकल कर आए हैं हैदराबाद की तरफ से। सत्ताईस के एवरेज है पंजाब के खिलाफ, तो ये इंपॉर्टेंट तो रहेंगे। खास करके जो ग्रैंड लीग के लिए हमारे लिए बेस्ट रहेंगे Priyam Garg. Head to head में कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन पिछले मुकाबले में बयालीस रन बनाए हैं और इनको मात्र दोस्तों बहुत ही कम पच्चीस छब्बीस परसेंट लोग ले रहे थे। इनके ग्रैंड लीग के लिए आप लोग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। राहुल त्रिपाठी की बात करें और मार्करम और निकोलस पूरन, ये तीनों दोस्तों जो लो ऑर्डर का बैट्समैन है इंपॉर्टेंट रहेंगे। और अगर आप लोग यहाँ पर ले रहे हैं प्रियम गर्ग और अभिषेक शर्मा दोनों को, तो आप लोग निकोलस पूरन को ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप टॉप ऑर्डर का बैट्समैन को ये सोच कर ले रहे हैं कि अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो जो नीचे आएंगे बैटिंग करने उनको बहुत ही कम चांसेस मिलेगा। इसलिए आप लोग अगर प्रियम गर्ग को ड्रॉप कर रहे हैं तो निकोलस पूरन को जरूर ट्राई कीजिएगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे। पिछले मुकाबले में अड़तीस रन बनाए थे और यहाँ पर पैंतीस का इनका हेड टू हेड का एवरेज है। मार्करम का भी अच्छा परफॉर्मेंस है, निकोलस राहुल त्रिपाठी का भी अच्छा परफॉर्मेंस है। तो देखा जाए तो दोस्तों आप प्रियम गर्ग को छोड़कर बाकी जो टॉप के चार प्लेयर हैं इनको आप लोग स्मॉल में ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप लोग दोनों ओपनर्स को ले रहे हैं तो जो लोअर के बैट्समैन है उनको आप लोग ड्रॉप कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट केन विलियमसन पिछले मुकाबले बैटिंग करने बहुत ज़्यादा नीचे आए थे, परफॉर्मेंस भी कुछ खास नहीं है, तो इनको अगर आप लेना थे तो ग्रैंड लीग के हिसाब से ही देख कर लीजिएगा, क्योंकि पिछले मुकाबले बैटिंग कर निकोलस पूरन से भी नीचे आए थे। अब दोस्तों उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए बॉलर निकल कर आ रहे हैं उमरान मलिक, जो कि तीन विकेट ले, मतलब लिए थे जो पिछले बार खेले थे, सॉरी दोस्तों चार विकेट लिए थे और अभी तक टोटल इक्कीस विकेट ले चुके हैं, तो ये इंपॉर्टेंट तो रहेंगे ही। खास करके नटराजन को बहुत ज़्यादा लोग ड्रॉप करेंगे, क्रेडिट का इशू आ रहा है, तो नटराजन की जगह पर आप लोग भुवनेश्वर कुमार को ले सकते हैं। हेड टू हेड में बहुत ही शानदार रिकॉर्ड है, लेकिन फिर भी बहुत ही कम लोग लिए हुए हैं। नटराजन आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ जो तीन यहाँ पर बॉलर टॉप के दिख रहे हैं तीनों इंपॉर्टेंट है, लेकिन नटराजन को क्रेडिट मेंटेन करने के लिए आप लोग ड्रॉप कर सकते हैं। और वहीं ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों इधर से आपको बॉलर्स देखने को मिलेंगे बहुत सारे, मतलब जो कि ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और जो जो बॉलर मैंने नहीं मतलब लिख रखा है जो कि नहीं खेल रहे हैं उनका मैंने रिकॉर्ड लिख रखा है, तो अगर वो खेलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पर जरूर अपडेट करूंगा। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब हम बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर।
दोस्तों हम लोग यहाँ पर बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग की टीम देखेंगे, फिर उसके बाद दोस्तों ग्रैंड लीग की। तो स्मॉल लीग की बात करें तो विकेट कीपर में हमको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जॉनी बेयरस्टो, निकोलस पूरन और जय शर्मा। तो आप लोगों को सिंपली यही करना है, अगर आप लोग टॉप ऑर्डर का प्लेयर्स को ले रहे हैं हैदराबाद की तरफ से, जैसे दोस्तों प्रियम गर्ग हो गए, अभिषेक शर्मा हो गया, राहुल त्रिपाठी और मार्करम सभी को ले रहे हैं, तो आप लोग निकोलस पूरन को ड्रॉप कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप लोग ये सोचकर टीम बना रहे हैं कि टॉप ऑर्डर का प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो फिर निकोलस पूरन का बैटिंग करने का बहुत ही कम मौका मिलेगा, उस हिसाब से दोस्तों आप लोग ले सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैं निकोलस पूरन को लूंगा क्योंकि मैं टॉप ऑर्डर का एक दो प्लेयर को ड्रॉप करूंगा और जॉनी बेयरस्टो को तो मुझे लेना ही है जो कि फिलहाल अच्छे फॉर्म में है। जय शर्मा को आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं क्योंकि हर मुकाबले में मतलब पचास से प्लस ज़्यादा मतलब चालीस पचास पॉइंट्स दे रहे हैं, लेकिन फिर भी इनको मात्र उनतीस परसेंट लोग लिए हुए थे। ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने राहुल त्रिपाठी को लिया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पिछले मुकाबले में बहुत ही शानदार खेले थे। उसके बाद मैंने शिखर धवन को लिया, पैंतीस के एवरेज है। उसके बाद मैं अभिषेक शर्मा को ले रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं केवल तीन बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ और यहाँ पर मैं प्रियम गर्ग को ड्रॉप कर रहा हूँ। और आप लोग चाहते हैं तो दोस्तों प्रियम गर्ग को ले सकते हैं यहाँ पर निकोलस पूरन की जगह पर। और बात कर लेते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग के हिसाब से, तो यहाँ पर बी राजपक्सा और मयंक अग्रवाल ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि हमेशा वही दोस्तों पंजाब के जो बैट्समैन है उनका अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा है हैदराबाद के खिलाफ और पिछले बार दोस्तों हार भी चुके हैं और ऑल आउट भी हो चुके हैं। तो आप लोग के लिए दोनों ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें दोस्तों तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिविंगस्टोन को लिया हुआ है, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है दोस्तों, बैटिंग से भी बॉलिंग से भी। अगर बैटिंग से फ्लॉप हो जा रहे हैं तो बॉलिंग से शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं, अगर बॉलिंग से नहीं करने पा रहे हैं तो बैटिंग से कर रहे हैं, तो ये तो दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेंगे ही। खास करके मैंने मार्करम को भी लिया हुआ है। तो यहाँ पर मैं दो ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। अब उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने रबाडा को लिया हुआ, उसके बाद उमरान मलिक को मैं ले रहा हूँ और नीचे से दोस्तों मैं भुवनेश्वर कुमार को ले रहा हूँ। आप चाहें तो नटराजन को ले सकते हैं, लेकिन फिर क्रेडिट का दोस्तों थोड़ा बहुत इशू आएगा, इसलिए दोस्तों मैं यहाँ पर भुवनेश्वर कुमार को ले रहा हूँ जो कि पिछले कुछ मुकाबले में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किए हैं और इनको बहुत ही कम लोग ले रहे थे, ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और जो हमारे चौथे यहाँ पर मतलब जो हमारे यहाँ कह सकते हैं कि ग्यारहवें प्लेयर रहेंगे, यहाँ पर मैं ऋषि धवन के साथ जाऊंगा। ऋषि धवन की जगह पर आप लोग वाशिंगटन सुंदर को ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों प्रियम गर्ग को ले सकते हैं, क्योंकि आठ क्रेडिट में भी आपको मेंटेन करके चलना है तो आप लोग हरप्रीत बरार को भी ले सकते हैं जो कि ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। लेकिन मैं यहाँ पर ऋषि धवन को ले रहा हूँ जो कि दोस्तों तीन से चार बार पूरी अपनी बॉलिंग कराएंगे और इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मुकाबले के लिए। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको दो तीन प्लेयर आपको दिख रहे होंगे जो कि बहुत ही सुंदर फॉर्म में है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट रहेंगे आप लोग के लिए लिविंगस्टोन कैप्टन के लिए सेफ ऑप्शन, और दूसरे यहाँ पर रहेंगे आप लोग के लिए जॉनी बेयरस्टो अगर आप थोड़ा बहुत ग्रैंड लीग में जा रहे हैं तो। लेकिन सबसे सेफ अगर आपको बिल्कुल जाना है तो लिविंगस्टोन को आप लोग कैप्टन बना दीजिए और बॉलिंग सेक्शन से आप लोग उमरान मलिक नहीं तो रबाडा को बना सकते हैं। लेकिन वाइस कैप्टन में यहाँ पर राहुल त्रिपाठी को बनाऊंगा जो कि पिछले मुकाबले में फिफ्टी प्लस स्कोर किए थे। तो ये रहने वाले दोस्तों हमारे यहाँ पर टीम कॉम्बिनेशन और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, तो जल्द से जाकर ज्वाइन कर लिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली है हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू। तीन मैंने बैट्समैन को लिया हुआ है, तीन मैंने यहाँ पर ऑलराउंडर, तीन बॉलर और दो विकेट कीपर को। कैप्टन मैंने लिविंगस्टोन को बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन राहुल त्रिपाठी को। ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन। और मैं आप सभी को एक चीज़ ये बोल दूँ कि जो लोग भी टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं जल्द से जल्द जाकर जुड़ जाए, क्योंकि वहीं पर आपको टॉस के बाद बिल्कुल फ्री में टीम्स मिलेगी। और आपको मैं एक चीज़ ये बता दूँ कि वहाँ पर आपको ग्रैंड लीग की टीम्स भी देते रहता हूँ दोस्तों, तो जल्द से जल्द जाकर जुड़िए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं माई इलेवन सर्कल की टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने विकेट कीपर में केवल एक विकेट कीपर निकोलस पूरन को लिया हुआ है और बैटिंग सेक्शन से बात करें तो राहुल त्रिपाठी, शिखर धवन, मार्करम और जॉनी बेयरस्टो को मैंने लिया हुआ है। चार यहाँ पर मैं बैट्समैन के साथ इसीलिए जा रहा हूँ क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको विकेट कीपर में बैट्समैन मतलब जॉनी बेयरस्टो देखने को नहीं मिलेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें दो ऑलराउंडर को मैंने लिविंगस्टोन और अभिषेक शर्मा को लिया हुआ है। और बैटिंग और बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो रबाडा, उमरान मलिक, नटराजन और यहाँ पर मैं अर्शदीप सिंह के साथ मैं जा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको क्रेडिट को लेकर कोई इशू नहीं आएगी, यहाँ पर आप लोग नटराजन को भी ले सकते हैं और अपने मनपसंद का प्लेयर को भी टीम में बना सकते हैं। कैप्टन की बात करें तो लिविंगस्टोन को बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन दोस्तों मार्करम को। अब बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी मेरे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू, चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, चार बॉलर और एक wicket keeper, captain Livingstone, vice captain Markram. और ग्रैंड लीग की बात करें तो ग्रैंड लीग में सबसे पहले मैंने क्या किया कि यहाँ पर प्रियम गर्ग को मैंने लिया है और यहाँ पर मैं निकोलस पूरन को ड्रॉप किया हूँ, केवल मैं एक विकेट कीपर को ले रहा हूँ। ऑलराउंडर में मैंने दो ऑलराउंडर को लिया और, और बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो नटराजन को यहाँ पर मैं ले रहा हूँ और कैप्टन बना रहा हूँ रबाडा को और वाइस कैप्टन उमरान मलिक को। तो दोस्तों ये रहेगी ग्रैंड लीग की टीम्स और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए और जल्द से जाकर चैनल टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।